नमस्कार, आदाब। NewsClick में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत का, भारत की उच्च शिक्षा प्रणाली जिस संकट से गुजर रही है और सरकारी नीतियाँ जिस तरीके से उस संकट को और गहराने का काम कर रही हैं, और इसी विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं दिल्ली विश्वविद्यालय में शिक्षक राजीव कुंवर जी। हमारे शो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आ, सबसे पहला सवाल हम इसी से करते हैं कि आ, जो UGC यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, जो इसको आ, इसकी जगह एक नए निगम को लाने की कोशिश की जा रही है और प्रस्ताव आ चुका है, तो आ, क्या फ़र्क होगा अगर ये आ जाता है पहले की प्रणाली में, अब की व्यवस्था में अगर नई प्रणाली आती है तो उसमें क्या फ़र्क होगा?
देखिए, UGC का जो गठन किया गया था और उसका एक्ट जो बना था आज़ादी के हाँ बाद, उसको बदलने की प्रक्रिया चल रही है और उसके लिए जो प्रस्ताव आया है, बिल का नाम है higher education higher education commission आयोग, जो भारत के स्तर पर एक नए एक्ट के तौर पर उसकी जगह पर एक नए एक्ट में बदलने की बात है। और इसके पीछे साफ-साफ मकसद है कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन में जो ग्रांट शब्द है उसको हटा के, यानी अनुदान को विस्थापित करके सिर्फ रेगुलेशन का काम, नियमन का काम जो है वो नियम बनाने का काम, वो उसके लिए एक कमीशन बनाया जा रहा है। और ये पूरा का पूरा ग्रांट का मसला जो है वो सरकार के अधीन, MHRD के सीधे अधीन में होगा। तो पहली बार इस दोनों को अलग करने का एक की योजना है, जिसमें नियम अलग लोग बनाएंगे, कुछ मुट्ठी भर लोग, बारह लोग, और ग्रांट को पूरी तरह से आ, सरकार के अधीन जाना है, MHRD के अधीन जाना है, क्योंकि इस एक्ट में कहीं भी ग्रांट से कोई भी इसका संबंध नहीं है। और आ, बाकी अगर आप देखें इस नए एक्ट को, तो उसमें आपको बहुत साफ-साफ दिखाई देगा कि बारह लोगों की जो कमेटी बनाई गई है वो ज़्यादातर उसमें अस्सी प्रतिशत तक, सत्तर से अस्सी प्रतिशत तक वहाँ सरकार के नुमाइंदे या सरकारी जो MHRD के सीधे हस्तक्षेप में होंगे। नियम का जहाँ तक सवाल है, आप उसमें भी अगर देखें कि जो इसके चेयरपर्सन अध्यक्ष हैं या उपाध्यक्ष का जो पद है, उन दोनों ही पदों को सीधे नियंत्रण में, सरकार के नियंत्रण में करने की बात है। तो कुल मिला के अगर देखें तो एकदम से UGC जहां एक पूरी उसकी संकल्पना एक स्वतंत्र इकाई के तौर पर, निकाय के तौर पर, जिसका लक्ष्य था राष्ट्र निर्माण और राष्ट्र के लिए जो ज़रूरी शिक्षा चाहिए, चाहे वो ह्यूमैनिटीज़ के अर्थ में हो, साइंस के अर्थ में हो, चाहे वो कॉमर्स के अर्थ में हो, इन सब का नियमन और उसके लिए ग्रांट, उसकी जगह पर इनको अलग करके एक तरफ तो संसाधनों को जो आर्थिक अनुदान है उसको पूरी तरह से सरकार पर कर दिया गया और नियमन में भी जो शिक्षकों की आ, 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 या एकेडमिशियंस की जो हिस्सेदारी थी उसको न्यूनतम करके ब्यूरोक्रेटिक ढांचा बना दिया गया है। तो दोनों ही अर्थ में ये पूरी तरह से MHRD के अधीन हो गया है।
ये दरअसल है कि ये पूरी जो उच्च शिक्षा को लेकर जो पूरी नीति है सरकार की जो रही है, वो दरअसल बदलने की ही कोशिश की जा रही है यूजी UGC की जगह ये नया कमीशन लाने के लिए। लेकिन इसमें यह भी कहा जा रहा है कि ये दरअसल नया अभी की बात नहीं है, ये पहले भी कई सरकारों ने इसका प्रस्ताव दिया है कि इसको चेंज किया जाए, ये नई पॉलिसी। तो ये जो पॉलिसी जो जा रही है हमारे देश की, ख़ासतौर से उच्च शिक्षा के संदर्भ में, उसके बारे में थोड़ा सा।
हाँ, बिल्कुल सही सवाल है। ये ख़ास करके अभी जब लोगों ने मुश्किल से दस दिन का समय दिया, ये अपने आप में एक अद्भुत है जो यही सरकार कर सकती है। बाकी ठीक है कि कांग्रेस के ज़माने में कई बिल लाने की कोशिश हुई, लेकिन पार्लियामेंट में न होने की वजह से उसको लौटना हुआ। उसके लिए एक फिर भी प्रक्रिया रही है जो लंबी प्रक्रिया होती है। आप पूरे देश की शिक्षा के सवाल पर एक अभी तक का ये जो एक्ट है उसको बदल रहे हैं और इस बदलाव में कैसे ये आ रहा है, ये जो चौदह पन्ने का ड्राफ्ट है, ये ड्राफ्ट चौदह पन्ने का कौन ला रहा है, उसके लिए कौन सी कमेटी बैठी, ये सारी चीज़ें कुछ भी पब्लिक में नहीं है। और अचानक आप एक पब्लिक डोमेन में डालकर दस दिन के अंदर कह रहे हैं कि इसमें जिसको जो सजेशन देना है, जो भी सुझाव देने हैं वो दें और इसको पार्लियामेंट में इसी पार्लियामेंट के इसी सत्र में रखने का। तो इतनी हड़बड़ी क्यों है ये आ, समझा जा सकता है। और कहीं ना कहीं 2019 का जो की जल्दबाजी इसमें देखी जा सकती है। लेकिन ये बात सही है कि जब इन पर ये हमला हो रहा है कि इतनी जल्दबाजी क्यों, तो उनका कहना होता है कि ये तो पहले की भी जो आ, सरकार थी आ, उसका रिकमेंडेशन था, खास करके वो Yashpal committee की आ, बात करते हैं। तो सिर्फ Yashpal committee को, को ध्यान में रखकर अगर हम देखेंगे तो शायद पूरी तस्वीर नहीं दिखाई देगी। एक लिंक आप देख सकते हैं, वो है कि जो नई शिक्षा की नीति को बनाने के लिए एक चाहे वो राधा कृष्णन कमेटी जो पहली कमेटी थी वहाँ से लेके अगर देखें तो एक सबसे बड़ा बदलाव आया 2000 में, जब दो बड़े उद्योगपतियों को हाँ, हाँ बिरला अंबानी कमेटी बनाई गई और उस कमेटी का ही नाम बिरला अंबानी, और जिसमें दोनों का नाम से ही स्पष्ट है कि वो दोनों में से कोई भी शिक्षाविद नहीं है और वो शिक्षा की नीति प्रपोज कर रहे हैं। और आप देखेंगे कि इसमें जो परिवर्तित एक्ट, जिस प्रस्तावित एक्ट है, उसमें जिस सदस्यों की जो संख्या है उसमें एक सदस्य, बारह में से एक सदस्य वो व्यावसायिक घराने से होंगे। तो आप वहाँ शिक्षा नीति जो बिरला अंबानी से शुरू होती है, यहाँ आते आते एक सदस्य उसमें बिरला व्यावसायिक घराने से हाँ, शिक्षा के सवाल पर नीतियों को तय करने के लिए बिठाया जा रहा है। तो इसके पीछे आ, आ, क्या है? चाहे वो वो जो बिरला अंबानी रिपोर्ट जिसकी बात मैं कह रहा था, कमेटी बनाई गई थी, वो एनडीए के ज़माने में बनाई गई थी। और उसके बाद knowledge commission आया, वो यूपीए का दौर था, यूपीए वन, और फिर Yashpal committee बनी। और इन सब में आप एक पैटर्न देखेंगे और वो पैटर्न बहुत साफ है जिसमें कि इस नई जो जहाँ बिरला अंबानी रिपोर्ट में एक साफ समझ रखी गई थी जिसको कहा गया था नॉलेज इकोनॉमी, और ये खरबों डॉलर का व्यवसाय के तौर पर इन्होंने पहचाना था कि ये व्यवसाय जो है वो खरबों डॉलर का है और इसमें व्यवसायियों को यानी देसी विदेशी पूंजी का प्रवेश इसमें जाना चाहिए। संविधान निर्माताओं के ही समय से शिक्षा हमेशा एक हाँ राष्ट्र के उत्थान के लिए जो राष्ट्रीय जिम्मेदारी के तौर पर रखा गया था। इस जिम्मेदारी के तहत प्राइवेट सेक्टर के लोगों को भी लाया गया, लेकिन उनको मुनाफा कमाने की यहाँ इजाज़त नहीं दी गई थी इस क्षेत्र में। पहली बार इस जो कमेटी बैठी बिरला अंबानी की, उन्होंने करोड़ों खरबों डॉलर का व्यवसाय इसमें इस क्षेत्र में देखा और इसमें धंधा करने का यानी व्यापार करने की छूट इस क्षेत्र में देने की पहल की। और आप देखेंगे कि वहीं से लगातार ये दबाव बना, चाहे डब्ल्यूटीओ और गेट्स का दबाव बना कि इसको भी सेवा क्षेत्र में लाया जाए। जैसे और व्यवसाय हैं वैसे ही शिक्षा को भी, उच्च शिक्षा को भी व्यवसाय बनाया जाए ताकि बाहर से भी पैसे आ सकें और यहाँ के जो कैपिटलिस्ट क्लास हैं वो भी इसमें अपना हिस्सा बढ़ा सकें। और यहाँ इस रिपोर्ट तक आते आते आपको वो दिखाई देगा कि जहाँ एक तरफ ग्रांट जो था वो लोन में कन्वर्ट हो गया। हम्म, आपने पिछले आ, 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 जो वित्त मंत्री पार्लियामेंट में उन्होंने हेफा का ऐलान किया था, हाँ, पिछले के पिछले बजट में, और वो हेफा का आ, मतलब क्या है, वो higher education को लेके फंडिंग एजेंसी, और वो बैंक ऑफ बड़ौदा को उसका मैनेजर बनाया गया कि वो मैनेज करेगा, जिसमें सरकार ने दस हज़ार करोड़ डाले थे। अभी कल या परसों की ही रिपोर्ट है जिसमें हमारे शिक्षा मंत्री कह रहे थे कि इसमें हमें हज़ारों करोड़ डॉलर को उगाहने की परमिशन हमें मिल गई है, यानी कैबिनेट से परमिशन मिल गई है कि वो व्यावसायिक घरानों से और जगहों से इसमें पैसे जनरेट करें। तो स्वाभाविक है, एक है ग्रांट जिसका संबंध है अनुदान, अनुदान जो उच्च शिक्षा के विकास के लिए हो, और दूसरा है उसका विकल्प कर्ज। तो UGC का पूरा फार्मूला जो सैंतालीस के बाद तिरपन के बाद से लेके और 2000 तक का ये जो दौर है, UGC का जो दौर है, वो ग्रांट पर आधारित दौर है, जिसमें केंद्र और राज्य दोनों के हिस्सों के जरिए किस तरह से शिक्षा की ज़रूरत को पूरा हो और उसके लिए सरकार जो है वो पैसा मुहैया कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अब यहाँ से आने के बाद बिरला अंबानी रिपोर्ट के बाद से, चाहे मैंने जैसा कहा कि ये तमाम जितने भी, चाहे नॉलेज हो चाहे Yashpal committee हो, इन दोनों ने रेगुलेटरी को इसे ग्रांट से अलग करने का प्रपोजल किया और उनमें ज़्यादा जोर नियमन पर, क्वालिटी पर सबसे ज़्यादा जोर इन सब का रहा, जबकि हम सब जानते हैं कि क्वालिटी को इंश्योर करने के लिए, उसको बनाए रखने के लिए जिस आर्थिक पक्ष की ज़रूरत होती है उसी पर ध्यान तवज्जो नहीं दिया गया, चाहे वो Yashpal committee हो चाहे knowledge commission हो। और उसका परिणाम हुआ कि इस ड्राफ्ट में आप सबसे ज़्यादा जिस शब्द पर जोर आप देख, देखेंगे वो है क्वालिटी पर, कि क्वालिटी, इक्विटी छूट जा रहा है, क्वालिटी पर सबसे ज़्यादा जोर है और दूसरा जोर ऑटोनॉमी पर है।
जी।
और ये दोनों ही शब्द जो है ऑटोनॉमी और क्वालिटी सुनने में बहुत ही अच्छे लगते हैं, लेकिन इन दोनों का संबंध ग्रांट से है। अगर ग्रांट हटा दिया जाए तो हम अगर क्वालिटी को मेंटेन करेंगे तो स्वाभाविक तौर पर उसके लिए हमें फंड को जनरेट करना होगा, उसके लिए हमें मार्केट में जाना होगा और मार्केट का दबाव होगा जिससे कि या तो इक्विटी वो जो लोग हैं मार्जिनल सेक्शन के हैं वो बाहर हो जाएंगे, और दूसरा इसका सीधा पहलू ये होगा कि उस जो बाज़ार होगा वो आपकी ऑटोनॉमी को उसी रूप में रहने नहीं देगा।
जी, आपने इक्विटी की बात की तो शिक्षा जो है जिस तरीके से आपने बताया कि जो पॉलिसीज़ बन रही हैं और ख़ासतौर से जो नया निगम लाने की कोशिश कर रहे हैं, दरअसल ये शिक्षा को अर्थव्यवस्था और आर्थिक पक्ष से ज़्यादा देख रहे हैं बजाय कि उसके सामाजिक पक्ष को, क्योंकि आपको एक बेहतर समाज बनाने के लिए, सामाजिक बराबरी के लिए शिक्षा की जो ज़रूरत है। तो पिछले कुछ समय से हम देख रहे हैं ख़ासतौर से इस मौजूदा केंद्र सरकार के शासनकाल में कि जो आरक्षण नीति है उस पर लगातार किसी ना किसी तरीके से हमले किए जा रहे हैं। तो ये जो पॉलिसी चेंज आया है तो इसमें इस आरक्षण नीति जो कि आपका संविधान हमें देता है उसकी क्या स्थिति रह जाएगी?
इसको मैं दो अलग अलग पर्सपेक्टिव में देखने की कोशिश करता हूँ। अगर आपने आज का इंडियन एक्सप्रेस देखा होगा तो उसके फ्रंट पेज पर जो खबर छपी है कि इस बीच में जो मॉब लिंचिंग हुए हैं उनको लेकर एक सर्वे करने की कोशिश हुई है और 25 अलग अलग जो घटनाएँ हैं उन सबको अगर समाहित करके देखा जाए तो ये निष्कर्ष हुआ कि उसमें ज़्यादातर वो बच्चे हैं जो बिल्कुल यंग हैं और माने उसमें बहुत बड़ी संख्या है जो स्कूल गए ही नहीं और जो गए वो या तो प्राइमरी के बाद सेकेंडरी के बाद वो ड्रॉप आउट हो गए। तो ज़्यादातर हिस्सा वो है जो शिक्षा से वंचित है, रोज़गार है नहीं। जो जब हमारे प्रधानमंत्री ही पकौड़ा और हाँ डाटा नहीं है, रोज़गार तो है लेकिन डाटा नहीं है, ये जो असहायता निसहायता वाली बात कर रहे हैं उससे बहुत स्पष्ट है कि ये जो भीड़ खड़ा हो रही है, एक भीड़ तंत्र बनाया जा रहा है जो एक तरफ चीख रहा है मोदी मोदी, लेकिन वही सुषमा स्वराज के खिलाफ किस रूप में ट्रोल बन जाएगा ये कोई नहीं जान सकता है। तो अगर हम शिक्षा की नीति में अगर हमने ध्यान नहीं दिया, उस पर अगर हमने इन्वेस्टमेंट नहीं किया, तो ये जो निर्मम नव उदारवाद जिसको हम लोग बोलते हैं या कह लें कि देसी विदेशी पूंजी का जो निर्मम मुनाफा कमाने का जो जरिया है, उनके लिए कोई न तो धर्म अछूता है, न ही कोई उनके लिए उदारवादी प्रजातंत्र, इस सब की उसे कोई चिंता नहीं है। इसे कोई चिंता नहीं है कि सामाजिक न्याय है या नहीं है। उसको सामाजिक कंपोजिशन, चाहे वो महिला हो, चाहे वो दलित हो, चाहे पिछड़ा हो, इस सामाजिक कंपोजिशन से उसको कोई मतलब नहीं है। ये स्टेट को सोचना होगा और स्टेट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से हाँ इन्वेस्टमेंट जो उसके लिए जो स्टेट को प्रोवाइड करना है, अनुदान देना है, अगर वो उससे पीछे हट के कर्ज आधारित शिक्षा नीति बनाएगा या फिर जिसके पास पैसे हैं उसी को शिक्षा मिलेगी, तो जनतंत्र को खतरा है। इस चीज़ को समझने की अभी ज़रूरत महसूस ही न तो उनसे तो हम उम्मीद ही नहीं कर सकते हैं जो कॉरपोरेट घराने हैं बिरला अंबानी से, बल्कि हमारी सरकार भी इसको समझने के लिए तैयार नहीं है। और एक के बाद एक पूरी तरह से शिक्षा जगत में जो स्पेस था पिछड़े दलित समाज के उत्थान का, वो स्पेस भी ख़त्म हो रहा है। अभी आप देखेंगे कि दिल्ली विश्वविद्यालय में करीब करीब साढ़े तीन हज़ार से चार हज़ार पोस्ट खाली पड़ी हैं और पिछले लगातार सालों से ये दबाव बन रहा है, कभी ये बहाना कभी वो बहाना। और अभी हाल में जो कोर्ट के जरिए जो एक फैसला आया है और उस फैसले के वजह से फिर से interview रुक गया है और अभी खतरा यहाँ तक बढ़ गया है कि 20 तारीख की जो को होगी वो ज्वाइनिंग किस रूप में होगी। तो हजारों की संख्या में, सैकड़ों की संख्या में आपने देखा होगा, आ, कम से कम अभी इस बीच में 12 से 13 सेंट्रल universities के जो नए सेंट्रल universities बनी थी पिछले 10 साल, 8 साल में, 7 साल में, उन सेंट्रल universities की वैकेंसी आई हैं। वहाँ मुश्किल से एक या दो पोस्ट जो है वो रिजर्व हो रही है, बाकी पूरा का पूरा 50, 60, 70, 80 पोस्ट तक वो जनरल हो रही है। तो एकदम से साफ दिखाई दे रहा है कि इस सरकार को आ, किसी भी सामाजिक न्याय से आ, उस सरोकार नहीं है, क्योंकि ये सरकार आ, मतलब उसी अर्थ में एक आ, कह सकते हैं अंबानी अडानी की सरकार है।
जो शिक्षक संघ है वो लगातार ये जो आ, सारी पॉलिसी चेंज चल रहा है उसके खिलाफ खड़े हैं, ख़ासतौर से पिछले एक दो साल में सड़कों पर उतरे हैं। तो अ, अगर सरकार की ये मंशा पूरी होती है या वो कोशिश करते हैं इसको मानसून सत्र में पास कराने की या जो भी, तो क्या आगे का आपको लगता है कि क्या आप लोग आगे का रास्ता अपनाएँगे?
देखिए देखिए एक दो साल से शिक्षक नहीं है सड़कों पर।
जी जी।
दो हज़ार आठ और नौ की बात है जो पहली बार सेमेस्टर सिस्टम को लागू करने, और ये वही दौर है।
जी।
मैंने इसीलिए बिना नाम लिए हुए मैंने आप कहा कि ये सिर्फ इस सरकार का मसला है ही नहीं, ये पूरे पॉलिसी असॉल्ट है जिसमें बिरला अंबानी के समय से लगातार जो चल रहा है, इसमें कई बार हमने इसको पीछे धकेलने की कोशिश की। अब आप ध्यान कीजिए कि पहली बार सेमेस्टर लागू हुआ और उसका पुरजोर विरोध पूरी यूनिवर्सिटी में आपने देखा होगा, दिल्ली विश्वविद्यालय में हुआ और सभी तरह के संगठन, राजनीतिक संगठन एक साथ मिलके इसको लड़े, लेकिन उसके बावजूद जो कोर्ट में ले जाकर हाँ, इसको लागू कराया गया।
और वहीं से एक डूटा में एक स्ट्रेटेजी चेंज की गई, क्योंकि जस्ट उसके बाद एफ why U P लागू करने का जो प्रावधान हुआ चार साल का, और वो अभी भी इस सरकार की योजना है कि नई शिक्षा नीति के जरिए ये फोर ईयर कोर्स करे। लेकिन एक हमारी एक ही समझ है कि इस नव उदारवादी जो नीति है, जिसका इम्पैक्ट सबसे बड़ा इम्पैक्ट जनता पर पड़ना है, उन सामान्य गरीब मध्यम जाति, छोटी जातियों का जो आ, पर पड़ना है, तथाकथित निम्न जातियों पर जो पड़ना है, दलितों पर जो पड़ना है, जब तक हम उसके पास नहीं जाएंगे, उसका जब तक हमें सपोर्ट नहीं मिलेगा, इस मध्य वर्ग का जब तक सपोर्ट नहीं मिलेगा, तब तक हम इस पॉलिसी को पीछे धकेल नहीं सकते। ये हमारी साफ समझ है। ये सिर्फ शिक्षकों की लड़ाई नहीं है, ये जनता की लड़ाई है, क्योंकि शिक्षा उनके अपवर्ड मोबिलिटी का एक बहुत बड़ा आधार है। तो हमने एफ why U P में इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए शिक्षक छात्र के साथ साथ आम जनता के बीच मेट्रो स्टेशनों पर, मोहल्लों में, गलियों में, आर्टिकल के जरिए, एकेडमिक्स, हर तरह के लोगों को हमने शामिल किया। मीडिया का भी हमें बहुत बड़ा सपोर्ट मिला और हमने तभी नारा दिया कि हड़ताल नहीं, पढ़ो पढ़ाओ संघर्ष करो, क्योंकि हड़ताल जैसे ही आप करते हैं वैसे ही आ, उसका सीधा नुकसान हमारे विद्यार्थियों पर पड़ता है और उसका सीधा असर आ, जो है वो माध्यम बनता है इन बुर्जुआ मीडिया, कैपिटलिस्ट, इसको कि या तो वो कोर्ट के जरिए हमें पीछे धकेलें या फिर हमें बदनाम करके, हमारे पूरे आंदोलन को बदनाम करके करें। तो हमने दूसरा फार्मूला अपनाया, जिसका परिणाम था एफ why U P में कि तमाम पॉलिटिकल पार्टी इस जनांदोलन के जरिए उसके समर्थन में आए और उसको जैसे ही ये सरकार बदली, कांग्रेस की सरकार बदली, वैसे ही इसी सरकार ने उसको पलट दिया। आप ध्यान कीजिए शिमला में अभी हाल में वहाँ पर सेमेस्टर सिस्टम को एक पूरा जनांदोलन एसएफआई ने वहाँ बनाया, जिसका परिणाम हुआ कि उस जनांदोलन के दबाव में तमाम लोग लोगों का वो दबाव बना और ये जब सरकार कांग्रेस की बदली तो उसको बदलना पड़ा। आज वही बिल पर जो ये चेंज हो रहा है, भले ही उस समय कांग्रेस इसके समर्थन में थी, लेकिन वही लोग आज जो है इस जनांदोलन के दबाव में इसका विरोध भी कर रहे हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण है कि जो परिवर्तन आ रहा है, जो बदलाव लाया जा रहा है, जो मुनाफा कमाने के लिए इसको इंडस्ट्री, मुनाफे कमाने की इंडस्ट्री बना ली गई है, प्राइवेटाइजेशन कमर्शलाइजेशन का जो एजेंडा है, उसको हमें लोगों तक ले जाने की ज़रूरत है। इस आंदोलन को जब हम लोगों तक ले जाएंगे तभी वहाँ से वो सपोर्ट बेस बनेगा जिससे कि इसको पीछे धकेला जा सकता है। तो संसद में भी इसको पीछे धकेलने के लिए हम तमाम राजनीतिक जो दल हैं उनको भी लामबंद करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो भी आए और इसको पीछे धकेला जा सके।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपने विचार हमारे साथ साझा करने के लिए। हम उम्मीद करते हैं कि शिक्षा दरअसल सामाजिक न्याय का एक ज़रिया रहे, ना कि एक आर्थिक मुनाफे का हमारे साथ बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
बिल्कुल। माध्यम।
न्यूज़क्लिक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।